अस्सलाम वालेकुम। आज जनाब हम Unboxing कर रहे हैं Edifier कंपनी के R1700BTS। ये जनाब अपनी क्वालिटी में बहुत ही शानदार पीस है। इसके मैं कुछ रिव्यू आपको पहले दे देता हूँ। R1700BTS, R1700BTS का एक ओल्ड वर्जन है R1700BT। उसमें ब्लूटूथ कनेक्टिविटी थी, लाइन इन 1 थी, लाइन इन 2 थी। इसमें जो इन्होंने चेंजिंग की है, इसमें इन्होंने ब्लूटूथ 5.0 इनेबल की है। सेकंड, इन्होंने इसमें BTS means के इन्होंने ब्लूटूथ के साथ सब वूफर आउट वो कनेक्टिविटी दी है। सेकंड, वॉट्स सेम है R1700BT और R1700BTS के वॉट्स सेम है, ट्विटर सेम है, RMS same है बिल्कुल, और डायमेंशन इसका साइज सब कुछ सेम है, किसी किस्म की कोई चेंजिंग नहीं है। इसमें ब्लूटूथ 5.0 इनेबल की गई है। सेकंड, इसमें सब वूफर आउट का फंक्शन इन्होंने दिया है ताकि फ्यूचर में जो Edifier इंट्रोड्यूस अपने करवा रहा है सब वूफर्स, जो आपकी बार्स में लग सकते हैं, आपके सैटेलाइट इसमें वूफर्स में लग सकते हैं कनेक्शंस में, वो नेक्स्ट मंथ इंशाल्लाह ताला वो कंपनी लॉन्च कर रही है सब वूफर्स, वो आप इसमें लगा सकते हैं। दूसरा मैं आपको इसके बारे में बताऊं कि ये BookShelf Series कहलाती है, इसको Studio सीरीज़ भी कहा जाता है, और ये बेसिकली 2.0 सीरीज़ है, यानी कि pure stereo sound left and right. जो साउंड आपको लेफ्ट में आ रहा है, जो साउंड आपको राइट में आ रहा है, बेसिकली इसको जो समझ सकते हैं वो स्टूडियो वाले समझ सकते हैं, लोग जो ऑडियो मिक्सिंग का काम करते हैं और एडिटिंग का काम करते हैं, जिनके पास स्टूडियोज चल रहे हैं, रिकॉर्डिंग का काम करते हैं, वो इस चीज़ को समझ सकते हैं कि Monitor स्पीकर्स क्या होते हैं। This is the called a monitor speakers, studio series and bookshelf series. इसको खोलते हैं, चेक करते हैं जनाब R1700BTS कैसा मटेरियल है, प्रोडक्ट कैसी है, क्या यूज़ किया गया है, आपको दिखाते हैं। वीडियो मज़ीद देखने से पहले आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और वीडियो पसंद आने की सूरत में आप वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। आपके कमेंट्स और फीडबैक्स हमें आते हैं, और वैसे आप कोशिश किया करें कि आपने अगर कोई सवाल पूछना है तो आप कमेंट्स बॉक्स में पूछ लें या फिर व्हाट्सएप पे आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। कॉल नहीं किया करें, कॉल हमारी बहुत कम रिसीव करते हैं हम लोग, क्योंकि जो नंबर है जो हमारे फेसबुक पर लगा हुआ है वो ऑफिशियल नंबर है। ये जनाब आ गया आपका R1700BTS। ठीक है जनाब, देख लेते हैं BTS में कंपनी आपको क्या क्या दे रही है, क्या क्या फ़ायदे दे रही है आपको कंपनी, और Price अपडेट आपको इसका ज़रूर देंगे। सबसे पहले जनाब इसमें से निकला है वारंटी कार्ड कंपनी का 1 ईयर का। सेकंड जनाब इसमें अच्छा, this is a big change, R1700BT में रिमोट इसके हाफ साइज का था और ये फुल रिमोट है।
फुल रिमोट है और तकरीबन मेरे हाथ के साइज़ का ही रिमोट है। बड़ा रिमोट इन्होंने कर दिया, ये चेंजिंग है इसमें। अच्छा, रिमोट में ये फंक्शन दे रहे हैं line in 1, line in 2, mute, Bluetooth, on off and इसको डबल प्रेस करेंगे तो ये आपका लेवल साउंड का बराबर कर देगा, दोनों में बैलेंस कर देगा। और प्लस अप माइनस प्लस है and next track, previous track, on off, stand by. Remote अच्छा है, ट्रेंडी है, खूबसूरत है। इनमें जो सेल लगते हैं वो CR2025। अच्छा, इसके साथ कंपनी आपको दे रही है जनाब, एक तो दे रही है ये cable 2+2 RCA 2+2 gold plated है, क्रोम प्लेटेड नहीं है, गोल्ड प्लेटेड है। और गोल्ड प्लेटेड का फ़ायदा ये होता है कि इस पर क्रोजन नहीं आता, कार्बन नहीं आता, जिसको आप जंग कहते हैं, जंग नहीं आता, केबल ख़राब नहीं होती। बहुत हाई क्वालिटी की, हाई मटेरियल की यूज़ की है इन्होंने। 1+2 ये आपके कंप्यूटर में यूज़ कर सकते हैं, टीवी में आप यूज़ कर सकते हैं, और ये भी गोल्ड प्लेटेड है। गोल्ड प्लेटेड प्रोडक्ट्स का मतलब ये होता है कि क्वालिटी शानदार होगी और ऑडियो की क्वालिटी शानदार होगी और प्रोडक्ट जो है वो हैवी बनाई है कंपनी ने, इसलिए इतना खर्चा करती है कंपनी। चलें जनाब, woofer निकालते हैं। ओके, ये है इसका मेन यूनिट। मेन यूनिट से पहले हमें ये नज़र आ रही है केबल। ओके, ये केबल है जनाब, आप देख सकते हैं कितनी हैवी केबल है। ये सिर्फ आपस में कनेक्टिविटी नहीं बनाएगी, ये साउंड, बेस, ट्यूटर तमाम तर चीज़ों को लेकर जाएगी, आएगी। आप इसमें कनेक्शन देख सकते हैं, इन्होंने 4 कनेक्शन दिए हुए हैं, एक ग्राउंड है, बाकी एक लेफ्ट का ट्यूटर का काम करेगा, एक woofer का काम करेगा और एक इसको कंट्रोल करेगा। और वायर की इसकी लेंथ तकरीबन जो मैं समझता हूँ 12 फीट की वायर है, ये 12 फीट की वायर है। It's too much means के मेरे इस पूरे एरिया को कवर कर लेगा। ओके, ये आ गया इसका मेन सैटेलाइट। हमारी जो वीडियोस होती हैं Unboxing और रिव्यू की, आप एक चीज़ का उसमें ख्याल रखा करें कि हम जो वीडियो Unboxing की हम लगाते हैं और रिव्यू की, उसमें हम सिर्फ रिव्यू देते हैं और Unboxing करते हैं। Music की और साउंड टेस्टिंग की वीडियो अलग लगी हुई होती है कंपनी के मॉडल के साथ। जैसे ये R1700BTS है तो इसके साउंड टेस्टिंग की वीडियो लगी हुई होगी R1700BTS sound test Redon computers. Packing में इन्होंने वेलवेट यूज़ किया है ताकि इसकी पॉलिश और फिनिशिंग ख़राब ना हो। अच्छा जनाब, ये इसका सेकंड आ गया है 2.0 का speaker.
अच्छा जनाब, ओके, ब्यूटीफुल, बहुत ही खूबसूरत फाइन एजेस हैं, एजेस इसके बहुत फाइन हैं, इम्बोजिंग बहुत अच्छी हुई हुई है, कहीं पर भी हमें कट नज़र नहीं आ रहा, ना हमें रफ नज़र आ रहा है कहीं से भी। और आप इसकी लाइनिंग देखें, आप इसकी ग्रेन्स देखें जो इस पर लकड़ी के डिज़ाइन के ग्रेन्स डले हुए हैं, और बहुत शानदार है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे वुड का पीस है। एक्चुअली इसके ऊपर टेक्सचर पेस्ट हुआ हुआ है और बहुत हाई क्वालिटी से पेस्ट हुआ हुआ है। ये इसकी कनेक्टिविटी है जो woofer के साथ बनाएंगे आप लोग। रबर बहुत अच्छी क्वालिटी की यूज़ की इन्होंने। खोल कर मैं आपको दिखाता हूँ इसको, इसके अंदर क्या लगा हुआ है। जी जनाब, ओके ओके, इसमें ईगल आई ट्यूटर है, ईगल आई ट्यूटर है इसमें। ये ऊपर जो नज़र आ रहा है आपको, ये ईगल आई ट्यूटर कहलाता है, जस्ट लाइक ए ईगल की आई होती है। और ये इसका woofer है, speaker है, मल्टी काम करेगा ये बिल्कुल। और इसका जंप बहुत शानदार है, इसका रबर बहुत अच्छा है, जंप इसका बहुत अच्छा है। ये इसके एयर के लिए है और ये स्टील के इन्होंने क्लिप यूज़ किए हैं जो इसको पकड़ के रखेंगे ग्रिल को। सेकंड, ये आ गया हमारा सब woofer मेन इसका यूनिट आ गया ये। और इसके आप साइड में आप कनेक्शंस देख सकते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये आ गया, इसको आप पुश करेंगे तो ये देखें आप, ये पुश कर रहे हैं तो ये अपनी कनेक्टिविटी चेंज करेगा, लाइट चेंज करेगा यहाँ पर। एंड सेकंड, ये इसकी बेस है और ये इसका ट्रेबल है, दोनों को हमने ज़ीरो पे कर दिया। और ये आप कनेक्टिविटीज़ की देख लें, ये ऑन ऑफ आ गया है। ये नेटलिंक का पाकिस्तान में जो डिस्ट्रीब्यूटर है नेटलिंक, उनका ये लोगो है 3D। और पावर की केबल बहुत अच्छी यूज़ की गई है, क्वालिटी अच्छी है इसकी। ये जनाब कनेक्टिविटीज़ आ गई, line in 1 line in 2। और ये इधर जो ब्लैक वाली केबल है, ये वाली केबल, ये आप एक इधर लगाएंगे और दूसरा आप इसमें लगाएंगे। ये देख लें आप, इसका टीक देखें आप। एक्चुअली प्रोडक्ट्स मार्केट में लगी हुई नहीं होती हैं डिस्प्ले पर, इसलिए हम Unboxing करके आपको दिखा देते हैं कि यूनिट क्या होगा। और इसका जो साइज़ है तकरीबन, वो साइज़ जो है वो 9 इंचेस हाइट है इसकी, 9 इंचेस हाइट है इसकी, लेकिन साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है इसकी।
इसमें साइड में इन्होंने लाइट दी हुई है एंड ये ब्लूटूथ दी हुई है। ये लाइट देख रहे हैं आप, ये इसमें चेंज है। R1700BT में इधर लाइट नहीं थी, साइड में लाइट थी, इधर इन्होंने यहाँ पर इन्होंने कनेक्टिविटी की लाइट दी है और ये इसका कनेक्शन है। अब मैं इसको चेंज करूंगा, लाइट चेंज हो जाएगी। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। आपके कमेंट्स का और फीडबैक का हमें इंतज़ार रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो पसंद आती है तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कर दें। Thank you very much. अल्लाह हाफिज़।